बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। फ्रेंड, आज हम लोग कुछ टिप्स एंड ट्रिक है जिससे हमारी मेहंदी बहुत ही अच्छी कलर आ जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग को मेहंदी हाथ पे आती नहीं है, मतलब कलर नहीं आता, तो फिर वही ट्राई करेंगे। और कुछ टिप्स है तो जिसे मैं आप आप लोगों से भी शेयर कर लूँगी, तो ऐसे क्या ईजी रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं करना क्या हमको। फर्स्ट सबसे पहले आप अपना हाथ एकदम क्लीन रखिएगा, यानी अच्छी तरह वॉश करके कोई उस पर लोशन वोशन ना लगाओ। फिर आपके पास जो मेहंदी है, नेचुरल मेहंदी अगर है या कोई भी हो तो आप जो भी लगाते हो ले लीजिए और उसको लगा लीजिए। और लगाने के बाद तकरीबन हम अपनी मेहंदी सूखने देंगे नेचुरल तरीके से, क्योंकि ये चाहे कि हेयर ड्राई या किसी भी चीज़ से सुखा लो तो ऐसा नहीं करिएगा। जब आपकी मेहंदी सूख जाए तो आप पहले टिप्स, मेरे लिए टिप्स तो आप लोग के लिए है कि आप लौंग लीजिए और उसको तवे पे रखिए, जब वो जलने लगे उसका धुआं निकले तो आप उसे थोड़ा सा हाथ पाँच दो चार मिनट सेक लीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं तो हाथ जलने लगेगा। ऐसे सेक लेंगे, थोड़ा लौंग का धुआं मिल जाएगा तो कलर और अच्छा डार्क आ जाता है। मोस्टली लोग को कलर आ जाता है नॉर्मल, मतलब दस में से आठ लोग को तो मैंने देखा है मेहंदी कलर आता है, तो जिसको नहीं आता ये सब ट्रिक उनके लिए है। तो अब दूसरी ट्रिक ये है कि आपकी जब मेहंदी सूख जाए तो आप शक्कर लीजिए और लेमन लीजिए, दोनों को मिक्स करिए, मतलब उसका अर्क उसमें डाल के मिक्स करके अपनी मेहंदी पे लगा लीजिए। अपनी मेहंदी पे जब सूखी हुई मेहंदी हो, क्योंकि झड़ने लगती है, अगर तकरीबन हमको मेहंदी दे मतलब हमारे हाथ में रहे आठ दस आठ घंटा या छः घंटा रहे तो बहुत अच्छा कलर आता है। जितना अच्छा रहेगा जितना टाइम उतनी अच्छा कलर आएगा। तो आप ये लगा लेंगे तो इससे क्या है कि आपकी मेहंदी चिपक जाएगी, चिपकी रहेगी तो आप बहुत देर तक हाथ पे चिपकी रहेगी, ऐसे झड़ जाएगी तो मेहंदी का कलर इतना अच्छा नहीं आएगा। तो आप ये ये ट्रिक है तो आप ये भी कर सकती हैं। और मतलब कि आप कॉटन लीजिए और अपने हाथ में लगा लीजिए ऐसे करके। मेरे पास कॉटन नहीं था तो मैं टिश्यू पेपर से ही लगा रही थी। तो ऐसे क्या है, मेहंदी बहुत लंबी देर तक चिपकी रहती है, जल्दी निकलती नहीं, क्योंकि मीठे की होने की वजह से बहुत अच्छी तरह चिपकी रहती है। तो एक ट्रिप ये एक ट्रिक है ये भी है कि आप ये भी कर सकती हैं। आप बहुत सारे लोग तो आप देखती हैं बॉटल में करके स्प्रे करके मतलब मेहंदी के कोन के साथ इसको बेचते भी हैं, तो पैसा लगाने की ज़रूरत क्या, आप में लेमन और शक्कर मिला के लगा लीजिए, हो गया आपका। यही चीज़ उसमें भी होती है। जब हमारी मेहंदी यानी छः सात घंटा हो जाए, हमको जब छुड़ाना तो हम डायरेक्ट पानी से नहीं छुड़ाएंगे कि जाए वॉश मतलब नल खोले और हाथ धो लिया, ऐसे नहीं करेंगे। या तो आप मस्टर्ड ऑयल ले लीजिए या कोकोनट ऑयल ले लीजिए या विक्स, आपके पास जो भी है वो ऑयल ले लीजिए। तेल से अपने हाथ पे लगाइए और धीरे धीरे उसको रब करके निकाल दीजिए और फिर हाथ धो लेंगे, क्योंकि हमारे पास अब हमारे हाथ पे एक कोटिंग ऑयल की हो जाएगी। ऑयल की होने की वजह से डायरेक्ट पानी नहीं पड़ेगा तो हमारा कलर और अच्छा आएगा। तो आप ये काम करके इस तरह से मेहंदी निकाल सकती हैं। और ये करना भी चाहिए क्योंकि कलर बहुत लंबा टाइम तक जाता है, जैसे कि अच्छा लंबा टाइम तक रह जाता है। तो अभी जब आप इसको निकालेंगे तो कलर बहुत लाइट सा रहेगा कि आपको लगेगा कलर ही नहीं आएगा, लेकिन फिर लेकिन फिर जैसे चौबीस घंटा अड़तालीस घंटा ऐसे जाता है ना तो कलर बहुत ज़्यादा डार्क होता है। अभी आपको मैं दिखाती हूँ कि मेरा कलर कितना कम आया है।
आ, ये देखिए कितना लाइट सा कलर है, लेकिन फिर माशाल्लाह से कलर बहुत अच्छा आ गया था। और मैं बहुत ज़्यादा रखी भी नहीं थी क्योंकि मैं सुबह का टाइम की थी तो दो तीन घंटा ही रखी थी। तो मेरा ये कलर देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छा है। ये अभी चौबीस घंटे का था, अभी कलर और आएगा। तो इंशाल्लाह अगर आए, अब मैं आपको आगे भी दिखाती हूँ। चलिए।